नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे ऑनलाइन चैनल पे। दोस्तों, आज की क्लास में हम 30 नवंबर के सारे महत्वपूर्ण करंट अफेयर पर डिस्कस करेंगे, तो प्लीज़ आप पूरा वीडियो बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। अगर आप नए हैं तो प्लीज़ आप चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को दबाइएगा ताकि आपको वीडियो के सारे नोटिफिकेशन समय भी मिलते रहें। फेसबुक और टेलीग्राम पर दोस्तों आप हमसे जुड़ जाइएगा, हम यहाँ पर रोजाना महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं और क्लास से जो नोट्स, पीडीएफ और अन्य तरह के वीडियोस आपको इंस्टा मोजो पर मिल जाएंगे, आप यहाँ पे जाके उसे खरीद सकते हैं। चलिए सबसे पहले हम कल का सवाल देख लेते हैं। कल वीडियो के अंत में मैंने आपसे एक सवाल पूछा था। सवाल था कि हाल ही में किसने आईसीसी टी ट्वेंटी महिला विश्व कप का खिताब जीत लिया, और इसका सही जवाब है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया ने टी ट्वेंटी महिला विश्व कप का खिताब जीत लिया। चलिए इसको हम जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं। 25 नवंबर को आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप का खिताब किसने जीता? ऑस्ट्रेलिया ने। और प्लेयर ऑफ द मैच किसे चुना गया और प्लेयर ऑफ द सीरीज किसे चुना गया, ये इंपॉर्टेंट है, इसे आप याद रखिएगा। ऑस्ट्रेलिया के गार्डनर को प्लेयर ऑफ द मैच पुरस्कार के लिए चुना गया और प्लेयर ऑफ द सीरीज किसे दिया गया? एलिशा हेली। तो इन दोनों नामों को भी आपको याद रखना है और इसका सही जवाब दोस्तों आप सभी ने दिया था। तो इसी तरह पूरा वीडियो बिल्कुल ध्यान से देखा करिए, क्योंकि वीडियो के अंत में हम आपसे एक सवाल पूछते हैं जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना होता है। और साथ ही अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को आप लाइक ज़रूर किया करिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, आज का पहला प्रश्न देखते हैं। आज का पहला प्रश्न है कि हाल ही में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने अपने पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, देखिए पी एस एल वी इसका फुल फॉर्म होता है polar satellite launch vehicle C forty three की मदद से आठ देशों के कितने सैटेलाइट लॉन्च किए। तो अभी इसरो ने हाल ही में कितने सैटेलाइट लॉन्च किए हैं? थर्टी सैटेलाइट लॉन्च किए हैं। चलिए इसके बारे में और अधिक जानकारी ले लेते हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है, ध्यान से सुनिएगा। इसरो ने सफलतापूर्वक आठ देशों के टोटल तीस सैटेलाइट लॉन्च किए हैं और इस तीस में से जो तेईस थे वो अमेरिका के थे, ठीक है, और बाकी कौन-कौन से देश थे उसको भी हम आगे देखते हैं। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने अपने polar satellite launch vehicle C forty three की मदद से उनतीस नवंबर दो हज़ार अठारह को आठ देशों के तीस सैटेलाइट लॉन्च किए। इसमें से जो है तेईस अमेरिका से हैं। यह लॉन्च कहाँ से हुआ? श्रीहरिकोटा। श्रीहरिकोटा में सतीश धवन धवन स्पेस सेंटर के पहले लॉन्च पैड से इसे लॉन्च किया गया है। ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण वाहन, ये पी एस एल वी का हिंदी नाम हो जाता है, रॉकेट का उपयोग करने वाले पैंतालीसवें मिशन को चिन्हित करते हुए इसरो ने मिशन के हिस्से के रूप में अपने नवीनतम पृथ्वी मानचित्र उपग्रह H Y S I S, ठीक है, इसे आप हाइसिस भी कह सकते हैं, को लॉन्च किया। H Y S I S इस मिशन का प्राथमिक सैटेलाइट है। अब इसके बारे में भी जान लेते हैं, ये किस चीज़ से जुड़ी हुई है, इसका उद्देश्य क्या है।
H Y S I S उपग्रह का प्राथमिक उद्देश्य पृथ्वी की सतह के साथ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम में इंफ्रारेड एवं शॉर्ट वेव इंफ्रारेड क्षेत्रों का अध्ययन करना है। इसरो ने कहा कि यह सैटेलाइट शुरू की कक्षा में 97.957 लगभग 98 डिग्री के झुकाव के साथ स्थापित किया जाएगा। जिन देशों के उपग्रह भेजे गए हैं उनमें मैंने सबसे पहले आपको बता दिया कि तेईस तो अमेरिका से हैं, बाकी कौन-कौन से देश हैं? Australia, Canada, Colombia, Finland, Malaysia, Netherland और स्पेन। तो ये इस तरह से टोटल जो है तीस सैटेलाइट इस इन इन देशों के लॉन्च किए गए हैं। इससे पूर्व चौदह नवंबर को एजेंसी ने अपना हालिया संचार satellite G sat twenty nine launch किया था और इसके बारे में मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ। अब आगे देखते हैं, इसरो का फुल फॉर्म आप याद रखिएगा, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, और इसके जो अभी अध्यक्ष हैं हाल ही में कौन है? डॉक्टर के सिवन इसके अध्यक्ष हैं। इसका मुख्यालय कहाँ पे है? बैंगलोर। और बैंगलोर कहाँ पे है? कर्नाटक। कर्नाटक की राजधानी जो है वो है बैंगलोर। और इसरो की स्थापना कब की गई थी? 1969, 15 अगस्त 1969 में इसरो की स्थापना की गई थी, ठीक है। और श्रीहरिकोटा कहाँ पे है? तो ये है आंध्र प्रदेश में। अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं। आज का दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस फिल्म को भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 2018 में स्वर्ण मयूर पुरस्कार प्राप्त हुआ? तो कौन से मूवी को ये पुरस्कार प्राप्त हुआ है? ये मूवी का नाम है डोन बास, ठीक है। इसके बारे में भी हम आगे देख लेते हैं क्या क्या खास बातें हैं इससे जुड़ी हुई। भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 2018 में सर्गेई लोजनित्सा द्वारा निर्देशित फिल्म डोनगास, सॉरी ये डोनबास है, डोनबास ने प्रतिष्ठित मयूर स्वर्ण मयूर पुरस्कार जीता है। यह महोत्सव 28 नवंबर 2018 को गोवा में संपन्न हुआ। तो ये कहाँ पर हुआ ये भी आप याद रखिएगा, गोवा में अभी हाल ही में संपन्न हुआ है। स्वर्ण मयूर पुरस्कार में 8 मिलियन रुपए मतलब लगभग 40 लाख, लाख रुपए नगद पुरस्कार, ट्रॉफी और प्रशस्ति पत्र प्रदान किए जाते हैं। डोनबास फिल्म पूर्वी यूक्रेन के एक क्षेत्र में हुए युद्ध की कहानी है, जिसमें अलगाववादी गिरोहों द्वारा बड़े पैमाने पर हत्याओं और लूटपाट के साथ साथ सशस्त्र संघर्ष को दर्शाया गया है। भारतीय वरिष्ठ अभिनेता सलीम खान को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया, तो ये भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है। सलीम खान को इसमें लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया। अब आगे देखते हैं, देखिए इसके बारे में अब मतलब ये जो फिल्म महोत्सव हुआ इसमें किस किस को कौन कौन सा पुरस्कार मिला, ये सारी बातें आपको इस पीडीएफ में मिल जाएगा। और ये पीडीएफ आप कहाँ कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, एक तो आप डिस्क्रिप्शन लिंक से आप डाउनलोड कर सकते हैं और दूसरा टेलीग्राम से भी इसको आप सीधे डाउनलोड कर सकते हैं, या तो सीधा स्क्रीनशॉट लेके भी अपने नोट्स में इसको लिख सकते हैं। तो ये सारी चीज़ आप खुद पढ़ लीजिएगा। अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन देखते हैं। तीसरा प्रश्न है, विप्रो के चेयरमैन अजीम प्रेम जी को हाल ही में किस देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया? तो विप्रो के चेयरमैन अजीम प्रेम जी को किस देश के सर्वोच्च सम्मान से सम्मानित किया गया है? इसको याद रखिएगा फ्रांस, ठीक है, फ्रांस के सर्वोच्च सम्मान से इसको सम्मानित किया गया। अजीम प्रेमजी को सर्वोच्च फ्रांस नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया। IT scissor और परोपकारी अजीम प्रेमजी को उच्चतम फ्रांस नागरिक विशिष्टता Chevalier de la Legion d'Honneur, Knight of Legion of Honour दिया गया। बेंगलोर के मुख, में मुख्यालय वाले IT प्रमुख विप्रो के अध्यक्ष प्रेम जी को बेंगलोर में भारत के लिए फ्रांस के राजदूत अलेक्जेंड्रे जिगलर ने विशिष्टता प्राप्त हुई। अजीम प्रेमजी फाउंडेशन और अजीम प्रेमजी विश्वविद्यालय के माध्यम से परोपकारी के रूप में समाज में उनके प्रशंसनीय योगदान, भारत में सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग के विकास, फ्रांस में उनके आर्थिक पहुंच और समाज में उनके प्रशंसनीय और उत्कृष्ट योगदान के लिए उनको ये पुरस्कार दिया गया। तो अजीम प्रेमजी नाम याद रखिएगा। ये जितना कमाते हैं, जितना इन, इनकी कंपनी को प्रॉफिट होती है, उनमें आधा से ज़्यादा जो है ये चैरिटी में दान कर देते हैं। काफ़ी ये महान इंसान है, इसका नाम आप याद रखिएगा। यहाँ पे देखते हैं फ्रांस कहाँ पर है, तो आप दुनिया के मैप में देखिए, वर्ल्ड मैप में यहाँ पे फ्रांस है और इसकी जो राजधानी पेरिस, ठीक है, एफिल टावर जो है फेमस पेरिस का, वो, वो एफिल टावर में, ठीक है, तो इसे आप याद रखिएगा। और यहाँ की जो करेंसी है वो है यूरो। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चार देखते हैं। चौथा प्रश्न है, हाल ही में संघ लोक सेवा आयोग अर्थात यूपीएससी के नए अध्यक्ष के रूप में निम्न में से किसे नियुक्त किया गया? तो ये भी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसे पूछा जा सकता है। यूपीएससी के नए अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? अरविंद सक्सेना, नाम याद रखिएगा अरविंद सक्सेना। तो अरविंद सक्सेना को यूपीएससी के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। अरविंद सक्सेना को संघ लोक सेवा आयोग के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। यूपीएससी वह संस्थान है जो चयन नौकरशाहों, राजनयिकों और पुलिस अधिकारियों के लिए परीक्षा आयोजित करने के लिए जिम्मेदार है। सक्सेना आठ अगस्त सॉरी सात अगस्त 2020 तक कार्यालय में सेवा करेंगे। जब वह पैंसठ वर्ष की आयु प्राप्त कर लेंगे तब तक ये कार्य करते रहेंगे। इससे पहले वह 20 जून 2018 से अभिनय प्रमुख के रूप में कार्यशील रहे हैं। वह मई 2015 में यूपीएससी में शामिल हुए थे। इससे पहले उन्होंने एविएशन रिसर्च सेंटर के निदेशक के रूप में भी कार्य किया हुआ है। तो नाम याद रखिएगा, सिर्फ नाम जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। अरविंद सक्सेना इनका नाम है और इमेज में आपको अरविंद सक्सेना दी यहाँ पे दिख जाएंगे। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच देखते हैं। आज का पांचवा प्रश्न है, केंद्र सरकार ने हाल ही में किसे राष्ट्रीय कौशल विकास कारपोरेशन का चेयरमैन नियुक्त किया? तो ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसका भी आपको नाम याद रखना है, अनिल मणिभाई नाइक, ठीक है, अनिल मणिभाई नाइक ये है।
केंद्र सरकार ने अनिल मणिभाई नाइक को राष्ट्रीय कौशल विकास निगम का अध्यक्ष नियुक्त किया है। इस समय नाइक भारत के सबसे बड़े इंजीनियरिंग और निर्माण की सबसे बड़ी कंपनी लार्सन एंड टुब्रो, तो कभी-कभी आप पूछ, सुने होंगे एल एन टी कंपनी, और इसका फुल फॉर्म कभी-कभी पूछ लिया जाता है, तो याद रखिएगा लार्सन एंड टुब्रो लिमिटेड के समूह अध्यक्ष है। एल एन टी का फुल फॉर्म क्या होता है? Larsen and Toubro. राष्ट्रीय कौशल विकास निगम, इसके बारे में भी हम जान लेते हैं कि ये क्या चीज़ है। राष्ट्रीय कौशल विकास निगम भारत की एक ऐसी पहली और एकमात्र संस्था है जिसका मूल उद्देश्य कौशल विकास है और जो निजी तथा सरकारी साझेदारी में काम करने वाली इकाई है। एन एस डी सी का मकसद कौशल विकास को बढ़ावा देना है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर छः देखते हैं। छठा प्रश्न है, हाल ही में लॉजिस्टिक इंडिया 2019 का आयोजन निम्नलिखित में से किस स्थान पर की जाने की घोषणा की गई? तो लॉजिस्टिक इंडिया 2019 कहाँ पर होगा? ये होगा नई दिल्ली में। तो चलिए इसके बारे में भी हम और, और जानकारी ले लेते हैं। लॉजिस्टिक इंडिया 2019 का आयोजन 31 जनवरी से लेकर 2 फरवरी 2019 की हम बात कर रहे हैं तक नई दिल्ली में होगा। केंद्रीय वाणिज्य एवं उद्योग और नागरिक उड्डयन मंत्री सुरेश प्रभु ने 28 नवंबर 2018 को नई दिल्ली में लॉजिस्टिक इंडिया 2019 के प्रतीक चिन्ह अर्थात लोगों के साथ साथ उनकी विवरण पुस्तिका भी जारी की। यह मेगा लॉजिस्टिक बैठक भारतीय निर्यात संगठन के महासंघ द्वारा आयोजित की जाएगी। इसका आयोजन लॉजिस्टिक लागत और कम करने के साथ साथ भारत के वैश्विक व्यापार की परिचालन क्षमता बढ़ाने की प्रमुख पहल के रूप में किया जाएगा। इसमें 20 से भी अधिक देश अपने अपने शिष्टमंडल इस बैठक के लिए भेजेंगे ताकि भारत के साथ लॉजिस्टिक से जुड़ी साझेदारियाँ करने की संभावनाएँ तलाशी जा सकें। अब आगे देखते हैं, आज का सातवां प्रश्न हम देखते हैं। सातवां प्रश्न है, हाल ही में भारत यूनाइटेड किंगडम अभ्यास कोंकण 2018 कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो ये कोंकण है, ठीक है, कोंकण ये है। और कोंकण से आपको याद रखना है कोंकणी भाषा कहाँ की भाषा है? गोवा। तो इससे आप याद रख सकते हैं भारत यूनाइटेड किंगडम। आपको देश भी पूछा जा सकता है, एक तो आपको अभ्यास का नाम दिया जाएगा कि कोंकण 2018, बताइए कि किस किस देश के बीच इस नाम से युद्धाभ्यास किया गया, तो याद रखिएगा भारत और यूके के बीच। और ये कहाँ पर संपन्न हुआ, सॉरी आयोजित किया जाएगा, ये किया जाएगा गोवा में, ये किया जा चुका है। चलिए इसको भी हम देखते हैं। भारत यूनाइटेड किंगडम अभ्यास कोंकण 2018 गोवा में आयोजित किया गया। दोनों नौसेना ने पिछले कुछ वर्षों में प्रशिक्षण, एक्सचेंजों और तकनीकी सहयोग जैसी द्विपक्षीय गतिविधियों को किया है। द्विपक्षीय कोंकण अभ्यास दोनों नौसेनाओं के लिए समय समय पर समुद्र और बंदरगाह पर अभ्यास करने के लिए एक मंच प्रदान करता है ताकि अंतःक्रियाशीलता का निर्माण और सर्वोत्तम प्रक्रियाओं प्रथाओं को साझा किया जा सके। अभ्यास कोंकण श्रृंखला 2004 में शुरू हुई थी। तो ये शुरू कब हुई थी? 2004 में शुरू हुई थी। बस ये सारी चीज़ आपको याद रखना है। अब आगे देखते हैं, गोवा देख लेते हैं मैप में कहाँ पर है।
तो देखिए गोवा यहाँ पे आपको मैप में दिख रहा होगा, इसके जो मुख्यमंत्री हैं वो है मनोहर पर्रिकर। राजधानी गोवा की क्या है? पणजी। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य है, जबकि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य क्या है? राजस्थान। इसे आपको याद रखना है। गोवा की भाषा है कोंकणी, जो अब अभी मैं थोड़ी देर पहले आपको बताया। यहाँ पे जो है मांडी लोक नृत्य काफ़ी फेमस है। त्यौहार जो है गोवा कार्निवल काफ़ी फेमस त्यौहार है और गोवा गोवा का मुख्य उद्योग जो है वो पर्यटन है। गोवा पहले पुर्तगालियों का था। साल 1961 में यह भारतीय प्रशासन को सौंपा गया और 1987 में गोवा जो है भारत का 25वां राज्य बना। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जा चुका है कि गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा कब मिला। तो याद रखिएगा 1987 को गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था। अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं। आठवां प्रश्न है, हाल ही में सरकार ने स्कूल के छात्रों को 22 भारतीय भाषाओं से अवगत करने के लिए कौन सी पहल शुरू की है? तो ये भी इम्पोर्टेंट हो सकता है। 22 भारतीय भाषाओं से अवगत करने के लिए जो पहल शुरू की गई उसका नाम है भाषा संगम। चलिए इसके बारे में भी हम जानकारी ले लेते हैं। सरकार ने स्कूल के छात्रों को 22 भारतीय भाषाओं से अवगत करने के लिए भाषा संगम नामक एक अनूठी पहल शुरू की है। तो ये वेबसाइट आपको कुछ इस तरह से दिखेगा, भाषा संगम यहाँ पे लिखा हुआ है। यह पहल एक भारत श्रेष्ठ भारत के तहत 22 नवंबर 21 दिसंबर के बीच की अवधि के लिए सक्रिय थी। भाषा संगम भारतीय भाषाओं में छात्रों को बहुभाषी संपर्क प्रदान करने के लिए स्कूलों और शैक्षणिक संस्थानों के लिए एक कार्यक्रम है। भाषा संगम का एक और उद्देश्य भाषाई सहिष्णुता और सम्मान को बढ़ावा देना है, ताकि सब जो है एक दूसरे के भाषा का आदर सम्मान करें और राष्ट्रीय एकीकरण को बढ़ावा देना भी इसका उद्देश्य है। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर नौ देखते हैं। नौवां प्रश्न है, किस राज्य में 28 नवंबर 2018 को सर्व सर्वप्रथम 112 एकल आपातकालीन नंबर लॉन्च किया गया? तो ये कहाँ पे किया गया? 28 नवंबर 2018 को ये किया गया हिमाचल प्रदेश। तो देखिए ये क्वेश्चन जब मैं पढ़ रहा था तो मेरे माइंड में एक और क्वेश्चन आया था कि देखिए 112 छत्तीसगढ़ में भी हो चुका है इसका शुरुआत। 112 का एक नंबर सब्बो सब्बो बर ऐसे कुछ करके कुछ नाम से आप एक बार देख लीजिएगा। तो मैं यही सोच रहा था कि छत्तीसगढ़ में तो ऑलरेडी ये शुरुआत हो चुका है, लेकिन हर जगह जो मैं वेबसाइट में देख रहा था वहाँ पे ये लिखा था कि सर्वप्रथम मतलब पहली बार हिमाचल प्रदेश में हो रहा है। तो अगर आप छत्तीसगढ़ के संदर्भ में कोई भी एग्ज़ाम दिलाओगे और उसमें छत्तीसगढ़ का ऑप्शन है तो आप छत्तीसगढ़ टिक ज़रूर लगाइएगा। लेकिन अगर आप कुछ ऑल इंडिया लेवल के एग्ज़ाम दिलाते हैं और उसमें छत्तीसगढ़ का ऑप्शन नहीं है तो आप हिमाचल प्रदेश भी ऑप्शन में टिक कर सकते हैं। चलिए इसके बारे में हम थोड़ा सा देख लेते हैं कि ये क्या चीज़ है।
हिमाचल प्रदेश एकल आपातकालीन नंबर 112 लॉन्च करने वाला पहला भारतीय राज्य बन गया है। यह राज्य में आपातकालीन प्रक्रिया केंद्र के माध्यम से पुलिस, आग, स्वास्थ्य और अन्य हेल्पलाइन से जुड़ जाएगा। इस परियोजना के तहत शिमला में 12 जिला कमांड सेंटर के साथ एक आपातकालीन प्रतिक्रिया केंद्र स्थापित किया गया है, जिसमें पूरे राज्य को शामिल किया गया है। केंद्रीय गृह मंत्रालय के बयान में कहा गया कि पंजीकृत स्वयंसेवकों से तत्काल सहायता प्राप्त करने के लिए 112 इंडिया मोबाइल ऐप में महिलाओं की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए शॉर्ट सुविधा भी पेश की गई है। आगे देखते हैं हिमाचल प्रदेश देख लेते हैं कहाँ पर है। तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा मैप में कि हिमाचल प्रदेश कहाँ पर है। इसकी राजधानी है शिमला। यहाँ के जो सीएम है वो है जयराम ठाकुर। कुल्लू मनाली जो है हिमाचल प्रदेश में काफ़ी फेमस है, आप सभी ने सुना होगा। बायोस्फीयर रिजर्व जो है वो कौन सा है? कोल्ड डिजर्ट, जिसे शीत मरुस्थल के नाम से भी जाना जाता है। राष्ट्रीय उद्यान शिकरी देवी राष्ट्रीय उद्यान जो है वो है हिमाचल प्रदेश में। पास अर्थात दर्रा कौन कौन सा है? रोहतांग, बड़ालाचा, शिपकिला। और ये सारे जो है आपको याद रखना है। शिपकिला जो है भारत और चीन के बीच है, तो इसे भी आपको ध्यान में रखना है। नदियाँ कौन कौन सी हैं? रावी, चेनाब और सतलज, ठीक है। और जो रावी है वो रोहतांग के बीच होते हुए आता है। बड़ा लाचा जो है, सॉरी चेनाब जो है वो क्रॉस करता है किसे? बड़ा लाचा को। सतलज जो है वो शिपकिला से होता हुआ निकलता है। तो इन चीज़ों को भी आप ध्यान में रखिएगा। लघु हिमालय को हिमाचल प्रदेश में धौलाधर कहते हैं। तो हिमा जो हिमालय है वो अलग अलग श्रेणियों में बटा हुआ है, तो उसमें से एक है लघु हिमालय, जिसको हिमाचल प्रदेश में हम क्या किस नाम से जानते हैं? धौलाधर के नाम से जानते हैं। अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर दस देखते हैं। दसवां प्रश्न है, आईसीसी द्वारा तीस अट्ठाईस नवंबर 2018 को जारी की गई रैंकिंग में भारतीय ऑलराउंडर रविचंद्रन अश्विन ने टेस्ट गेंदबाजी रैंकिंग में कितना स्थान हासिल किया है? तो रविचंद्रन अश्विन आर अश्विन को कौन सा स्थान मिला है? सातवां स्थान इसमें मिला है। आईसीसी द्वारा 28 नवंबर 2018 को जारी की गई रैंकिंग में भारतीय ऑलराउंडर रविचंद्रन अश्विन ने टेस्ट गेंदबाजी में सातवां स्थान हासिल किया है। वहीं दक्षिण अफ्रीका तेज गेंदबाज कगिसो रबाडा और इंग्लैंड के पेसर जेम्स एंडरसन को पछाड़कर टेस्ट गेंदबाजी रैंकिंग में दोबारा शीर्ष स्थान पर पहुँच गए। तो टॉप पर कौन है इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। अब कुछ अन्य महत्वपूर्ण समाचार भी हम देख लेते हैं। महाराष्ट्र विधानसभा ने मराठा समुदाय को नौकरियों और शैक्षणिक संस्थानों में 16 प्रतिशत आरक्षण देने का बिल एक मत से पारित हो गया है। इसके साथ ही पिछड़ी जातियों, अनुसूचित जाति, जनजातियों, अल्पसंख्यक समूहों व मराठों को दिए जाने वाले कुल आरक्षण जो है कितना परसेंट हो गया, वो 68 परसेंट होगा। यूनिवर्सिटी अनुदान आयोग ने अकादमिक और शोध नैतिकता का एक संघ स्थापित करने का निर्णय लिया है, जो गैर विज्ञान विषयों में विश्वसनीयता गुणवत्ता पत्रिकाओं की एक नई सूची तैयार करेगा। भारत और चीन ने निर्यात के लिए स्वच्छता और निरीक्षण आवश्यकताओं पर एक प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर अभी हाल में किए हैं। Institute of liver and biliary sciences ने हेपेटाइटिस रोग के बारे में पूरे भारत में जागरूकता फैलाने के लिए एक अभियान शुरू किया। इस अभियान का नाम क्या है? Empowering people against hepatitis the empathy campaign. तो इसे भी आपको ध्यान में रखना है। अब आगे देखते हैं आज का सवाल जिसका जवाब आप सभी को कमेंट बॉक्स में देना है। तो आज का सवाल है कि निम्नलिखित में से किसे हाल में भारत का अगला मुख्य चुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है? और ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, प्लीज़ इसका जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। तो दोस्तों आज की क्लास में हम इतना ही पढ़ेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा, और अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो दोस्तों आज की क्लास में बस इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद।